जै मातादी दोस्तों, वर्ल बेस्ट मैजिक में आपका हार देख स्वागत है, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जै मातादी जरूर लिखें दोस्तों, हिंदु धर्मे में हर्याली तीज का तेवार भगवान सिव और मतापारवती जी के मिलन का प्रतीख है हर्याली तीज के दिन सभी विवाहित महिलाएं सुखी जीवन पाने की कामना करती है हर्याली तीज नाग पंचमी के दो दिन पहले मनाया जाता है ये तेवार स्रावन मा के सुकल पक्ष की तर्दिया तिथी को रखा जाता है और इसे हर्याली तीज के नाम से जाना जाता है तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे हर्याली तीज 2022 के लिए पूजा का सर्वस्रेस्ट मुहरत क्या रहेगा आज साम आपको कितने बजे हर्याली तीज की पूजा करनी चाहिए क्योंकि इस दिन साम के समय राहुकाल भी लगेगा इसलिए आप राहुकाल का समय जरूर जान लें क्योंकि राहुकाल असुप समय होता है और भूल कर भी इस समय पूजा पाट के कारें नहीं करने चाहिए अन्यता आपको वरत का फल नहीं मिलता है तो इस वीडियो में मैं आपको प्रदोस काल पूजा का सुभ मूरत बताऊंगी और साथ ही हर्याली तीज के वरत का पारण आपको किस समय करना चाहिए ये भी बताऊंगी लेकिन अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चैनल वर्ल बेस मैजिक को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सस्क्राइब करके बेल आइकन दबा दें साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें तो आई ये सुरू करते हैं दोस्तों सुहागिन महिलाओं के लिए हर्याली तीज का वरत बेहदी खास होता है क्योंकि सुहागिन महिलाओं इस दिन अपने पती के लंबी आयू और अच्छी सेहत की कामना के लिए वरत करती हैं और भगवान सिर्व और मातापार वती जी की पूरे विधी विधान से पूजा करके नर्जला वरत रखती हैं और साथ ही कुवारी लड़कियां भी इस दिन मंचाहेवर की प्राप्ती के लिए हर्याली तीज के दिन वरत रखती हैं दोस्तों हिंदु पांचांग के नुसार इस साल हर्याली तीज पर रवी योग का निर्माण हो रहा है ऐसे में इस योग में विधी विधान से की गई पूजा विसेश फल्दाई मानी जाती है आपको बता दें हर्याली तीज के दिन सुहागिन महिलाओं को हाथों और पैरों में मेंधी लगाने चाहिए और पूजा के समय 16 स्रंगार जरूर करना चाहिए आपको बता दें कि हर्याली तीज पर हरे रंग का विसेश महात्तो होता है हरा रंग सौभाग का प्रतीख है इसलिए सुहागिन महिलाओं को तीज की पूजा में हरे रंग के कपड़े हरे रंग की चूणिया पहनेनी चाहिए इससे उन्हें सौभाग की प्राप्ती होती है चलिए अब जानते हैं हर्याली तीज के पूजा का सुभ मूरत क्या रहेगा तो आपको बता दें कि तर्दिया तिथी की सुरुवात 31 जुलाई 2022 की प्राता काल 2.69 मिनट पर हो रही है और तर्दिया तिथी की समाप्ती 1 अगस्त 2022 की सुभा 4 बच कर 18 मिनट तक रहेगी तो उदिया तिथी के अनुसार हर्याली तीज का वरत 31 जुलाई 2022 दिन रविवार को रखा जाएगा और बात करें पूजा के सुमूरत की तो प्रदोस काल पूजा का सुमूरत साम 7 बच कर 13 मिनट से लेकर रात 8 बच कर 50 मिनट तक रहेगा और इस दिन साम को राहु काल भी लग रहा है राहु काल का समय साम 5 बच कर 31 मिनट से लेकर साम 7 बच कर 13 मिनट तक रहेगा तो आप 7 बच कर 13 मिनट से पहले इस बात का विशेज ध्यान रखें आप साम 7 बचकर 13 मिनट के बाद ही हर्याली तीज की पूजा करें और बात करें वरत खोलने के समय की तो आपको बता दें कि हर्याली तीज के वरत का पारण अगले दिन सुबा सूर्योदे के बाद किया जाता है तो वरत खोलने का सुब समय एक अगस्त को सुबा 5 बचकर 42 मिनट के बाद रहेगा तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जैमातादी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवस्से पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें सेर करें और साथ हिसा चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद